ये कवीता सभी ममाज और सभी हाउस वाइफ के लिए है। आज की ओड़तें चाय की तरह कड़क हैं। पक-पक कर स्वादिष्ट हो गई हैं। जिन्दगी जीने में माहिर हो गई हैं। दूद सियाईती ससुराल में अदरक की तरह कूटी गई। वो अपनी चीनी मिलाती रही और तजूरों की आज में खुद को पकाती रही। और आज देख लो मजे से घर चलाती हैं और अपना दिल भी बहलाती हैं। चालिस की होने के बाद भी चब्विस की नजर आती है। अब कोई दूद सा उफनता नहीं, किसी का हाथ अब जलता नहीं, सब समेट लेती हैं, खुद को सहीज लेती हैं। ये उम्र दराज नहीं होती, ये उम्र को दराज में रख लेती हैं। इनके बच्चे बड़े हो रही हैं और ये इलाइची की तरह महक रही हैं। बुड़े हो इनके दुश्मन, ये आज भी नए नाम कर रही हैं, इनका नशा कभी कम नहीं होता, कुलड हो या बॉन चाइना, इने कभी गम नहीं होता, ये तो अधरक से भी दोस्ती निभा लेती हैं, उसे अपने अंदर समा, उसका भी सौध बढ़ा देती हैं, इसलिए चा